ओम शांति। आज दिनांक 28 मई 2022 बाबा ने महावाक्य में हम बच्चों को जो शिक्षाएं दी उनका मनन करेंगे। बाबा बोले, मीठे बच्चे, तुम्हारा प्यार आत्मा से होना चाहिए। चलते फिरते अभ्यास करो, मैं आत्मा हूँ, आत्मा से बात करता हूँ, मुझे कोई बुरा काम नहीं करना है। मीठे बच्चे, तुम्हारा प्यार आत्मा से होना चाहिए। चलते फिरते अभ्यास करो, मैं आत्मा हूँ, आत्मा से बात करता हूँ, मुझे कोई बुरा काम नहीं करना है। बाबा आते हैं हम बच्चों को संगम युग पर आत्म अभिमानी बनाने के लिए। तो बाबा सदा कहते कि खुद को आत्मा अनुभव करो, जिससे भी बात करो, संबंध संपर्क में आओ, उसे आत्मा भाई के रूप में देखो। तुम जितना जितना आत्म अभिमानी बनोगे उतना उतना बुरे कर्मों से मुक्त अर्थात दूर होते जाओगे। क्योंकि जब हम आत्म अभिमानी स्थिति में स्थित होते हैं तो सर्व आत्माएं हमारी भाई होती हैं और एक पिता परमात्मा से हमारे सर्व संबंध होते हैं। तो उसी पिता परमात्मा से सर्व संबंधों की अनुभूति कर, उस पिता परमात्मा की श्रीमत पर चल, खुद को आत्मा अनुभव करना है, सभी को आत्मा भाई की दृष्टि से देखना है, कोई भी बुरा काम नहीं करना है। प्रश्न किया बाबा ने, बाप द्वारा रचा हुआ यज्ञ जब तक चल रहा है तब तक ब्राह्मणों को बाप का कौन सा फरमान जरूर पालन करना है? प्रश्न किया बाबा ने, बाप द्वारा रचा हुआ यज्ञ जब तक चल रहा है तब तक ब्राह्मणों को बाप का कौन सा फरमान जरूर पालन करना है? उत्तर में बाबा कहते, बाप का फरमान है, बच्चे जब तक यह रुद्र यज्ञ चल रहा है तब तक तुम्हें पवित्र जरूर रहना है। तुम ब्रह्मा के बच्चे ब्रह्मा कुमार कुमारी हो, कभी भी विकार में जा नहीं सकते। अगर कोई इस फरमान की अवज्ञा करते हैं तो बहुत कड़े दंड के भागी बन जाते हैं। अगर किसी में क्रोध का भूत है तो वह ब्राह्मण नहीं है। ब्राह्मणों को देही अभिमानी होकर रहना है, कभी भी विकार के वशीभूत नहीं होना है। परमात्मा पिता निराकार जब इस धरा पर अर्थात साकार में आते हैं तो हम बच्चों को ब्राह्मण बनाते हैं। बाप भी रात को ही आता है, इसलिए बाबा कहते शिव रात्रि सो ब्रह्मा की रात्रि गई है।
ब्रह्मा द्वारा ही ब्राह्मण बने हैं। यज्ञ में ब्राह्मण जरूर चाहिए। ब्राह्मणों को जब तक यज्ञ संभालना है तब तक बाबा कहते पवित्र जरूर रहना है। जिस्मानी ब्राह्मण भी जब यज्ञ रचते हैं तो विकार में नहीं जाते। भल विकारी परंतु यज्ञ रचते समय विकार में नहीं जाएंगे। जैसे तीर्थों पर जाते हैं तो जब तक तीर्थ पर रहते हैं तो विकार में नहीं जाते। बाबा कहते तुम ब्राह्मण भी यज्ञ में रहते हो, फिर अगर कोई विकार में जाते हैं तो बड़े पाप आत्मा बन जाते हैं। यज्ञ चल रहा है तो अंत तक तुमको पवित्र रहना है। ब्रह्मा के बच्चे ब्रह्मा कुमार कुमारियां कब विकार में जा नहीं सकते। बाबा ने फरमान किया है तुम कब विकार में नहीं जाना, नहीं तो बहुत दंड के भागी बन जाओगे। विकार में गया तो सत्यानाश हुई। वह ब्रह्मा कुमार कुमारी नहीं परंतु शूद्र मलेच्छ ठहरे। बाबा हमेशा पूछते हैं तुमने पवित्र रहने की प्रतिज्ञा की है? अगर बाप से प्रतिज्ञा कर ब्राह्मण बन फिर विकार में गए तो चांडाल का जन्म पाएंगे। बाबा कहते हैं ब्राह्मण बनकर कोई शैतानी का काम नहीं करना। विकार में जाने से यज्ञ को तुम अपवित्र बनाते हो, इसमें बड़ी खबरदारी रखनी पड़ती है। ब्राह्मण बनना कोई मासी का घर नहीं। यज्ञ में कोई गंदा गंद नहीं करना। पांच विकारों में से कोई भी विकार ना हो। ऐसे नहीं क्रोध किया तो हर्जा नहीं, यह भूत आया तो तुम ब्राह्मण नहीं। कोई कहे यह तो मंजिल बहुत ऊंची है, तो बाबा कहते नहीं चल सकते तो जाकर गंदे बनो। बाबा कहते कोई बच्चे तो आते ही विकारों को छोड़ देते हैं। समझना चाहिए हम रुद्र ज्ञान यज्ञ का ब्राह्मण हूँ, हमारे से ऐसा कोई काम नहीं होना चाहिए जो दिल खाती रहे। तो बाबा कहते दिल रूपी दर्पण में देखना है कि हम कहाँ तक लायक बने हैं। भारत को पवित्र बनाने के हम निमित्त हैं, तो योग में भी जरूर रहना है। बाबा कहते सन्यासी लोग सिर्फ पवित्र बनते हैं, बाबा को तो जानते ही नहीं, हठ योग आदि करते हैं, पाते कुछ भी नहीं। बाबा कहते तुम जानते हो बाप आए हैं शांति धाम में ले जाने के लिए। हम आत्माएं वहाँ की निवासी हैं। हम सुख धाम में थे, अब दुख धाम में हैं। अब बाबा संगम पर आए हैं और कहते हैं आत्म अभिमानी बनो, बहुत मीठे बनो।
ब्राह्मण बनकर बाप का नाम बाला करो, बाप का, बाप की श्रीमत पर ना चले तो यज्ञ की और बाप का नाम बदनाम करेंगे। तो बाबा कहते बड़ी सजा के भागीदार बनेंगे। बाबा कहते यह अलमाइटी गवर्नमेंट है। पांडव और कौरव दोनों को ताज नहीं दिखाते। बाबा आकर हम बच्चों को ज्ञान के गुह्य राज समझाते हैं। बाबा कहते तुम इतनी नॉलेज पाते हो तो तुमको बड़ा खुश रहना चाहिए, खुशी का पारा सदा चढ़ा रहना चाहिए। तो हमको पढ़ाने वाला बेहद का बाप आया है। तुम्हारी आत्मा कहती है हम पहले सो देवी देवता थे, बहुत सुखी थे, पुण्य आत्मा थे, इस समय हम पाप आत्मा बन पड़े हैं, क्योंकि रावण राज्य में है। यह रावण की मत पर हैं। बाबा कहते तुम हो ईश्वरीय मत पर। रावण भी गुप्त है तो ईश्वर भी गुप्त है। बाबा कहते अभी तुम हो ईश्वरीय मत पर। ईश्वर तुमको आकर मत देते हैं कि खुद को आत्मा निराकार अनुभव करो और यह निश्चय बुद्धि होकर स्मृति रखो कि हमें पढ़ाने वाला निराकार परमपिता परमात्मा है। जब वह साकार में आते हैं तो हम बच्चों को ज्ञान के गुह्य राज समझाते हैं। तो ऐसे ज्ञान के गुह्य राज का सिमरन करना, सदा खुश रहना, हर्षित मुख रहना, पवित्र रहना, पावन बनकर पावन दुनिया बनाने में बाबा के मददगार बनना। बाबा कहते ऐसे बच्चे ही ब्राह्मण हैं। वरदान दिया बाबा ने। बाबा वरदान में बोले, चित्त की प्रसन्नता द्वारा दुआओं के विमान में उड़ने वाले संतुष्ट मणि भव। चित्त की प्रसन्नता द्वारा दुआओं के विमान में उड़ने वाले संतुष्ट मणि भव। डिटेल में बाबा कहते संतुष्ट मणि उन्हें कहा जाता है जो स्वयं से, सेवा से और सर्व से संतुष्ट हों। तपस्या द्वारा संतुष्टता रूपी फल प्राप्त कर लेना, यही तपस्या की सिद्धि है। अर्थात बाबा आज संतुष्ट मणि उन बच्चों को कह रहे हैं जो पहले तो स्वयं से, स्वयं के पुरुषार्थ से, स्वयं के परिवर्तन से संतुष्ट होते हैं और अपने द्वारा की गई सेवा से खुद भी संतुष्ट रहते हैं और ब्राह्मण परिवार को भी संतुष्ट करते हैं। लौकिक में रहते भी लौकिक को भी संतुष्ट करते हैं। सर्व आत्माएं संतुष्ट होकर उन्हें दुआएं देती हैं। वे सदा अतीन्द्रिय सुख का अनुभव करते हैं, क्योंकि बाबा कहते जो संतुष्ट मणि होते हैं वे सदा प्रसन्न होते हैं, हर्षित मुख होते हैं, क्योंकि वे सर्व प्राप्तियों से संपन्न होते हैं। जो सर्व प्राप्तियों से संपन्न है वही संतुष्ट मणि है, और जो कुछ ना कुछ अप्राप्ति की अनुभूति करते हैं वे बाबा कहते असंतुष्ट हैं। तो बाबा तपस्या का कहते, तपस्या अर्थात पिता परमात्मा से मिलन की मौज, पिता परमात्मा से प्राप्तियों की मौज, इस संगम युग पर अतीन्द्रिय सुख के अनुभूति करने की मौज। तपस्या की सिद्धि जब ही बाबा कहते होती है जब एक पिता के अलावा कुछ भी याद ना हो, एक से ही सर्व प्राप्तियां हो, एक से ही सर्व संबंधों की अनुभूति हो, तो ही बाबा कहते संतुष्ट संपन्न बन सकते हैं। क्योंकि संतुष्ट संपन्न वही है जो इच्छा मात्रम अविद्या होकर खुद का परिवर्तन करते हैं, यज्ञ की संभाल करते हैं और सर्व आत्माओं की सेवा करते हैं। प्रसन्नता अर्थात दिल दिमाग सदा आराम में हो, सुख चैन की स्थिति में हो। ऐसी संतुष्ट मणियां स्वयं को सर्व की दुआओं के विमान में उड़ता हुआ अनुभव करेंगी। तो बाबा कहते जो विनाशी सुख सुविधा के साधन है, जो स्थूल धन है, स्थूल संपत्ति है, वह सब है शारीरिक आराम के लिए, सुख सुविधाओं के लिए। पर जो सच्चा सच्चा अतीन्द्रिय सुख है वह सुख बाबा कहते मन बुद्धि दोनों आराम अनुभव करें, दोनों प्रसन्न रहें, दोनों संतुष्ट रहें। जब हमारा मन और बुद्धि सर्व प्राप्तियों से संपन्न होगी तभी हम इस संगम युग पर पिता परमात्मा से मिलन मनाकर अतीन्द्रिय सुख की अनुभूति कर सकेंगे। तो बाबा कहते जिन बच्चों के दिल दिमाग सदा आराम में हो, सुख चैन की स्थिति में हो, वे बच्चे संतुष्ट मणि होते हैं और सर्व की दुआओं के पंख लगाकर उड़ने का अनुभव करते हैं। अर्थात जो संपन्न होता है, संपूर्ण होता है, वह सभी को कुछ ना कुछ देता रहता है। और ब्राह्मणों का गायन है, अप्राप्त नहीं कोई वस्तु ब्राह्मणों के खजाने में। ब्राह्मण जीवन हमें इसीलिए प्राप्त होता है कि ब्राह्मणों का काम है देना, इस देने में ही लेना समाया होता है। तो जितना जितना हम सर्व आत्माओं को गुण ज्ञान तथा शक्तियां देते हैं, उन्हें सुख शांति आनंद प्रेम पवित्रता की अनुभूति कराते हैं, तो उन आत्माओं के द्वारा हमें दुआएं प्राप्त होती हैं। तो बाबा कहते <clears throat> स्वयं से संतुष्ट, सर्व आत्माओं से संतुष्ट, सेवा से संतुष्ट, और फिर उसके रिटर्न में सबकी दुआएं प्राप्त होना, यही संतुष्ट मणि आत्मा की निशानी है। स्लोगन में बाबा कहते सच्चे दिल से दाता विधाता वरदाता को राजी करने वाले ही रूहानी मौज में रहते हैं। सच्चे दिल से दाता विधाता वरदाता को राजी करने वाले ही रूहानी मौज में रहते हैं। अर्थात एक पिता परमात्मा वरदाता राजी कब होते हैं? जब हम एक व्रता होते हैं, एक मती होते हैं, हम एकाग्रता की शक्ति द्वारा मन बुद्धि को उस पिता परमात्मा पर एकाग्र रखते हैं, उस पिता परमात्मा की ही श्रीमत पर चलते हैं, इकोनॉमी इकोनॉमी का प्रयोग करते हैं। तो बाबा वरदाता जो है वह हमसे खुश राजी प्रसन्न रहता है और उसके रिटर्न में हम आत्माएं रूहानी मोच की अनुभूति करते हैं, अर्थात अतीन्द्रिय सुख का अनुभव हमें होता है। ये थे बाबा के महावाक्य। अच्छा, ओम शांति।